दोस्तों नमस्कार। Bengaluru की सबसे हैरान करने वाली मर्डर मिस्ट्री। एयरपोर्ट पर मिली थी एक लड़की की लाश। वो मॉडल थी। कैसे तेरह दिनों में सुलझी वो मिस्ट्री। मरने वाली लड़की का नाम मॉडल पूजा डे था। एस वाले टैटू, चौदह हजार जीन्स, चौदह सौ टाइटन घड़ी में था। छुपा था वो कातिल। Bengaluru की सबसे उलझा देने वाली मर्डर मिस्ट्री। दोस्तों, एक खूबसूरत लड़की की लाश, ना कोई पहचान ना कोई सुराग, बेहद उलझी हुई एक अजीब मर्डर मिस्ट्री, जिसकी पहचान करने में ही police को तेरह दिन लगे। इन तेरह दिनों में बीस police अफसरों की कई टीमों ने जांच की, पंद्रह हजार से ज्यादा लोगों से पड़ताल हुई, चौदह हजार जीन्स और बारह सौ टाइटन घड़ियों में सुराग की तलाश हुई। तब जाकर सुराग के नाम पर मिली भी तो एक अधूरी जानकारी। फिर अचानक नाराजगी में एक police अफसर ने फोन पर किसी से बात की। अब उस बात से ही police को वो सुराग मिल गया जो इन तेरह दिनों में चौबीस घंटे की लगातार जांच के बाद भी शायद नहीं मिला था। उस छोटी सी लीड की मदद से उसी police टीम ने महज पांच घंटे के भीतर ही पूरे केस का खुलासा कर दिया। अब कातिल भी सामने था और कत्ल का मकसद भी। साल 2019 में 31 जुलाई की एक सुबह करीब पांच बजे एक किसान मुनिराजू Bengaluru में केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास वाली सड़क पर टहल रहे थे। उस सड़क पर टहलते हुए अचानक वो चौंक जाते हैं, क्योंकि सड़क पर एक लड़की की लाश पड़ी थी। चेहरा भी कुचला हुआ था, चारों तरफ खून बिखरा था, पास में ईंट भी पड़ी हुई थी। उन्होंने इसकी सूचना Bengaluru police को दी। कुछ देर बाद ही Bengaluru police थाने की टीम पहुंचती है, जांच शुरू होती है। उस समय इस थाने के इंस्पेक्टर थे बी राममूर्ति। नाइट में देर रात तक पेट्रोलिंग करने के बाद वो सो रहे थे। सोते हुए एक घंटे ही हुए थे, थाने से फोन आया। बताया गया कि एक ब्लाइंड murder केस है, एयरपोर्ट के पास लड़की की लाश मिली है, केस हाई प्रोफाइल हो सकता है। ये सुनते ही इंस्पेक्टर की अधूरी नींद पूरी तरह खुल जाती है। वो भी तुरंत स्पॉट लेकर पहुंचते हैं। उस क्राइम स्पॉट की जांच की गई तो पता चला कि लड़की के सिर पर किसी ईंट से कई बार मारा गया था, शरीर पर कई बार चाकू भी मारा गया था। अब यह बेहद अजीब था कि चाकू भी मारा, ईंट से भी हमले किए थे। घटनास्थल पर कोई सामान नहीं मिला, न लड़की का पर्स और ना कोई बैग। फॉरेंसिक जांच की गई, तब पता चला कि वहां से एक कार निकली थी जिसके टायर के निशान मिले थे, लेकिन वो किस गाड़ी के थे ये पता नहीं चल पाया। दूर दराज के कुछ सीसीटीवी फुटेज भी देख गए, लेकिन उसकी तस्वीरें इतनी धुंधली थीं कि कार का नंबर पता नहीं चल सका। इस तरह police अब पूरी तरह से खाली हाथ थी। कातिल और कत्ल के मोटिव का पता करना तो दूर, अभी तक लड़की की पहचान तक नहीं हो पाई थी। ऐसे में उसकी पहचान करने के लिए अब सिर्फ एक ही रास्ता था, उस लड़की के बदन पर मौजूद कपड़े और शरीर पर कोई निशान।
लड़की देखने से अच्छे परिवार की लग रही थी। उसने जीन्स टी शर्ट और टाइटन की घड़ी पहनी थी। जीन्स और टी शर्ट दोनों महंगे ब्रांड वाली थीं। अब यहां जांच टीम का सबसे पहला टारगेट था किसी भी तरह से उसकी पहचान करना। इसलिए अब police के सामने कुछ ही ऑप्शन थे। पहला, लड़की की ब्रांडेड जीन्स, टी शर्ट और उसकी टाइटन घड़ी को कहां से खरीदा गया और किसने खरीदा, उसका पता चल जाए। दूसरा, पास में ही एयरपोर्ट था, इसलिए यह पता चल जाए कि पिछले एक से दो दिन में कोई ऐसी महिला यात्री जिसकी टिकट बुक तो थी लेकिन उसकी फ्लाइट मिस हो गई हो। तीसरा, आसपास के सभी थानों में पिछले कुछ दिनों से 35 से 36 साल की उम्र वाली लड़की के लापता होने की सूचना। चौथा, जिस गाड़ी वाले के टायर का निशान मिला था उसके बारे में शहर के किसी सीसीटीवी फुटेज में कुछ मिल जाए। इन तमाम एंगल पर जांच के लिए कुल 20 police वालों की टीम बनाई गई। सभी टीम को अलग अलग टास्क दिया गया। एक टीम को ब्रांडेड जीन्स के बारे में पता लगाना था कि इसे अब तक india में कहां कहां बेचा गया और उसे किसने खरीदा। एक टीम उस टाइटन घड़ी का पता लगाने में जुटी। इसकी जांच के दौरान के पता चला कि जिस ब्रांड की जीन्स उस लड़की ने पहनी थी वैसी चौदह हजार पूरे देश में बेची गई है। दिल्ली, महाराष्ट्र और कर्नाटक में इनकी बिक्री हुई थी। अब police ने यह पता लगाया कि जिस साइज की जीन्स लड़की ने पहनी थी वो कितनी बिकी है। तब पता चला कि उस साइज की 800 जीन्स बेची गई। इस तरह अब 800 जीन्स खरीदने वाले सभी लोगों के नाम और नंबर का पता लगाना था। चूंकि ब्रांडेड जीन्स थी तो उसे शोरूम से खरीदने वालों की डिटेल मिल गई। अब इन सभी नंबरों को लेकर police ने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया और उन्हें लड़की की फोटो भेजनी शुरू की, लेकिन काफी सारे नंबर बंद थे। हालांकि काफी मेहनत के बाद भी उसकी पहचान नहीं हो पाई। police की एक और टीम टाइटन घड़ी के खरीदार को तलाशने में लगी थी। उस मॉडल की घड़ी का पता लगाया तो कुल 1400 घड़ियां बेचे जाने की जानकारी हुई। police ने सभी के नंबर मंगाकर उन्हें भी व्हाट्सएप पर मैसेज भेजे। उधर अन्य टीमें सीसीटीवी फुटेज और कार की तलाश में थीं। इस दौरान उस एरिया से एक स्विफ्ट कार जाते हुए मिली थी, लेकिन उसका नंबर प्लेट साफ नहीं दिख पाया। इससे कार का नंबर नहीं मिल सका। कुल मिलाकर इतनी मेहनत का नतीजा सिफर ही रहा, यानी कोई सुराग नहीं मिला। ये देखकर police की टीम मोरच्यूरी में रखी डेड बॉडी के पास फिर से भेजी गई, क्योंकि जब कोई लावारिस लाश होती है तो कम से कम दो दिनों तक तो बॉडी रखी जाती है और फिर पोस्टमार्टम करते हैं ताकि पहचानने में दिक्कत ना आए। अभी दो दिन हुए थे तो लेडी police ने उसके पूरे शरीर पर किसी टैटू की तलाश की। इत्तेफाक से police को उस लड़की के बदन पर एक जगह एस लिखा हुआ टैटू मिला। इससे police ने अंदाजा लगा लिया कि हो सकता है कि उसका नाम एस से शुरू होता हो, या फिर अगर वो शादीशुदा हो तो उसके पति या फिर किसी खास दोस्त का नाम भी हो सकता है। इसलिए police ने तुरंत जीन्स और टाइटन घड़ियों में जितने नंबर शॉर्ट लिस्ट हुए थे उनमें से एस से शुरू होने वाले नाम का पता लगाया। तब टाइटन घड़ी खरीदने वालों की संख्या अब 115 तक पहुंच गई। यानी police को उम्मीद थी कि अब इन्हीं 115 लोगों में से किसी एक ने घड़ी खरीदी होगी।
police ने फिर से उन 115 लोगों से संपर्क किया, लेकिन फिर भी कोई सुराग नहीं मिल सका। जीन्स वाले में भी कोई जानकारी नहीं मिल सकी। उधर एयरपोर्ट पर पिछले दो से तीन दिनों में ऐसा एक भी यात्री नहीं था जिसकी फ्लाइट मिस हुई हो। यानी police ने जितने भी एंगल से जांच शुरू की थी, किसी से भी उस लड़की की पहचान करने में सुराग नहीं मिल पाया। इस तरह police की जांच के कुल छह दिन निकल गए, लेकिन मरने वाली लड़की कौन थी अभी तक यही पता नहीं चल पाया था। फिर कातिल और कत्ल का मोटिव का पता लगाना तो अभी दूर की बात थी। अब उस लावारिस लाश की जांच करते हुए सातवां दिन आ गया था। police की टीमें दिन रात जुटी थीं, लेकिन हर कोशिश के बाद नतीजा जीरो हो रहा था। तभी एक कांस्टेबल को अहम जानकारी मिली। उसके खास इन्फॉर्मर ने बताया कि एक महिला की हत्या करके एयरपोर्ट के आसपास फेंका गया है। उस महिला का कत्ल करने वाला कोई और नहीं बल्कि उसका पति ही है। अब यह जानकारी मिलते ही police को उम्मीद की किरण मिल गई। तुरंत police की टीम उस एंगल पर जांच करने पहुंची। ये भी पता चला कि वो मारने वाला पति नॉर्थ india की तरफ का है। चूंकि लड़की भी हुलिये से नॉर्थ इंडियन लग रही थी, इसलिए police की उम्मीद और बढ़ गई। police उसकी तलाश में तुरंत उसके घर तक पहुंची। वो शख्स मिल भी गया। वो वेस्ट बंगाल का रहने वाला था। उससे पूछताछ हुई तो पता चला कि उसने नीलासांद्रा में पत्नी की हत्या की और एयरपोर्ट के पास कहीं पर लाश फेंक दी थी। police तुरंत उसे लाश तक लेकर चलने के लिए बोली। police उसे लेकर एयरपोर्ट की तरफ जाने लगी। police जब उसके अनुसार एयरपोर्ट पर जाने लगी, तब वो उस जगह पर नहीं गया जहां उस लड़की की लाश मिली थी, बल्कि उससे काफी दूरी पर एक सुनसान जगह की तरफ ले गया। फिर उसने बताया कि यहीं कहीं पर उसने डेड बॉडी फेंकी थी, लेकिन वहां लाश नहीं मिली। इस पर police ने पता लगाया, तब जानकारी हुई एक हफ्ते पहले वाकई वहां एक महिला की लाश मिली थी। police ने उस थाने में संपर्क किया तो कंफर्म हो गया। इस तरह police भले ही उस लड़की के कातिल की तलाश में थी, लेकिन उसी में दूसरे एक कत्ल का खुलासा हो गया। पर police की ये मेहनत फिर से उसी जीरो वाले नतीजे पर पहुंच गई। अब police फिर से खाली हाथ थी। अब police की टीमें लगातार काम करते करते काफी थक चुकी थीं। चिड़चिड़ापन आ रहा था कि इतनी मेहनत के बाद भी कोई सुराग नहीं मिल पा रहा है। पिछले एक हफ्ते की जांच के दौरान इंस्पेक्टर रामामूर्ति के पास कोलकाता के एक police अफसर का बार बार फोन आ रहा था, लेकिन वो रामामूर्ति बेहद उलझे थे, इसलिए वो कॉल रिसीव भी नहीं कर रहे थे। अब दस दिन बीत भी गए थे। तभी फिर उस कोलकाता police का फोन आया। असल में एक महीने पहले ही bengaluru इंस्पेक्टर रामामूर्ति की टीम ने गोल्ड चुराने वाले एक शातिर चोर कार्तिक को कोलकाता से अरेस्ट किया था।
इसने बेंगलुरु में दर्जनों चोरियों को अंजाम दिया था। police ने जब उसे पकड़ा तो उसके पास से पचास लाख का सोना भी मिला था। अब कोलकाता police को शक था कि अपने लोकल शहर में हुई चोरियों में भी कार्तिक का हाथ तो नहीं, इसलिए वो बेंगलुरु police से बात कर उस कार्तिक चोर को रिमांड पर लेना चाहती थी। इसलिए कोलकाता police का वो अफसर बार बार फोन कर रहा था। उस दिन भी कोलकाता न्यू टाउन थाने की police ने रामामूर्ति को फोन किया था। तब उन्होंने फोन उठा लिया और पिछली कॉल रिसीव नहीं करने की वजह बताने लगे। वो कहने लगे कि एक लड़की की लाश मिली है, देखने में वो नॉर्थ india की लगती है। हम लोगों पंद्रह हजार से ज्यादा लोगों की जांच कर ली, लेकिन कोई सुराग नहीं मिला, कोई मिसिंग रिपोर्ट भी नहीं मिल रही है। इस पर उस police वाले ने कहा कि एक मिनट रुकिए, मेरे यहाँ भी एक व्यक्ति ने अपनी पत्नी की मिसिंग रिपोर्ट लिखवाई है। उसने बताया कि उसकी पत्नी बेंगलुरु गई थी और लापता हो गई है। उस व्यक्ति का नाम सुदीप डे है और उसकी लापता हुई पत्नी का नाम पूजा डे है। ये सुनते ही इंस्पेक्टर रामामूर्ति ने सोचा कि इसे भी चेक ही कर लेते हैं, इसलिए उस लड़की की लाश वाली फोटो उस कोलकाता police को भिजवाते हैं। इत्तेफाक से जब ये सब कुछ चल रहा था, उसी समय उनकी एक जांच टीम के police से दिल्ली के अली नामक शख्स ने संपर्क किया। उसने बताया कि जिस घड़ी की आप लोग बात कर रहे हैं उसे मैंने ही दिल्ली में खरीदा था, उसे मैंने अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट किया था। police ने उस लड़की का नाम पूछा तो पता चला कि उसका नाम पूजा डे है। ये सुनते ही police को फिर से एक उम्मीद दिखने लगी, क्योंकि थोड़ी देर पहले कोलकाता police ने यह कंफर्म किया कि सुदीप डे की जो पत्नी लापता हुई है उसका भी नाम पूजा डे है। और अब दिल्ली से अली ने फोन पर बताया कि उसने ये घड़ी जिसे दी थी उसका नाम भी पूजा डे है। लेकिन police को असमंजस थी कि अगर वो पूजा डे है तो फिर सुदीप की पत्नी कौन है, अगर वो सुदीप की पत्नी है तो फिर अली की गर्लफ्रेंड कौन है। खैर, ये बात साफ थी कि जो घड़ी लड़की ने पहनी थी उसे अली ने ही खरीदी थी, लिहाजा police अब उस लड़की को पूजा डे मानकर जांच करने लगी। इसी बीच police ने कोलकाता और दिल्ली दोनों जगहों पर लड़की की फोटो भेजी। यहां पर किस्मत ने भी police का साथ दिया और दोनों ने कंफर्म कर दिया कि वो मरने वाली लड़की पूजा डे ही थी। लिहाजा police की टीम अब कोलकाता और दिल्ली में अली की पड़ताल में तुरंत जुट गई, क्योंकि अब आशंका यही लग रही थी कि कहीं कोलकाता में रहने वाले सुदीप डे को अपनी पत्नी के अफेयर में पता चल गया हो तो सकता है कि उसका murder किया हो या फिर किसी से कराया हो। इसके बाद खुद कोलकाता में उसकी मिसिंग की कंप्लेंट कर रहा हो। और दूसरा एंगल ये था कि कहीं अली को पूजा ने धोखे में रखकर दोस्ती की हो, जिसके बाद अली नाराज होकर उसका कत्ल करा दिया हो। लेकिन हैरानी वाली बात यह थी कि अगर अली ही murder कराता तो खुद ही police से संपर्क क्यों करता। इस तरह police अली की पर संदेह तो कर रही थी, क्योंकि जांच में किसी को सौ प्रतिशत ना शक कर सकते हैं और ना ही पूरी तरह से उसे इग्नोर कर सकते हैं। इसलिए police ने भले अली को शक के दायरे में कम ही माना और सुदीप को ज्यादा, लेकिन दोनों की पड़ताल शुरू हुई। अब बेंगलुरु में जो बीस police वाले थे उनमें कुल तीन टीमें बनाई गईं। सबसे छोटी टीम अली वाले एंगल पर जांच में जुटी।
बाकी दो बड़ी टीमों में से एक टीम कोलकाता में रहने वाले सुदीप पर पड़ताल करने लगी, जबकि एक और टीम को पूजा डे का फोन नंबर मांगकर उसकी डिटेल निकाल जांच करने का जिम्मा सौंप दिया गया। सुदीप डे ने police की जांच में बताया कि दोनों ने सात साल पहले ही शादी की थी, लेकिन उनका कोई बच्चा नहीं है। उसकी अभी उम्र बत्तीस साल थी। वो मॉडलिंग करती थी। इसके साथ ही इवेंट मैनेजर भी थी। वो दिल्ली और बेंगलुरु आती जाती थी। सुदीप को पूजा के बेंगलुरु जाने की जानकारी थी, लेकिन जब उसका फोन बंद मिला तो उसने एक दिन बाद मिसिंग की शिकायत कोलकाता police में की थी। हालांकि एफआईआर नहीं हुई थी। police को यह भी पता चला कि पति पत्नी में काफी अनबन होती थी, इसलिए police उस पर शक करते हुए जांच कर रही थी। उधर दिल्ली में अली के बारे में पता चला कि वो पूजा के शादीशुदा होने के बारे में जानता था, लेकिन वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे, इसीलिए उसने टाइटन घड़ी गिफ्ट की थी। लेकिन अचानक उसका फोन बंद होने से वो भी परेशान था। जब उस तक घड़ी खरीदने वाले का ढूंढते हुए police ने पूछा था तो शुरू में वो कुछ परेशान था, फिर खुद ही बताया था। खैर, police को जांच करते हुए अब तेरहवां दिन शुरू होने वाला था। police ने पूजा डे की फैमिली और अली समेत सभी को बेंगलुरु बुला लिया। इस बीच police ने पूजा डे के मोबाइल फोन की कॉल डिटेल की पड़ताल की तो उससे काफी अहम जानकारी मिल चुकी थी। आखिर पूजा के साथ क्या हुआ था? तेरह दिन की जांच, आखिरी पांच घंटे में मिला कातिल। police की पड़ताल में पता चला कि वो murder से एक दिन पहले ही फ्लाइट से बेंगलुरु पहुंची थी। उसने एयरपोर्ट से उबर कैब बुक किया था। इसके बाद बेंगलुरु के सिंगसांद्रा में बने सहारा पवेलियन होटल में पहुंची थी। उसी होटल में वो रुकी थी। होटल में आने के बाद भी कैब बुक करके कुछ लोगों से मीटिंग करने के लिए गई थी। अब police उस होटल में पहुंची जहां पूजा डे रुकी थी। होटल के सीसीटीवी फुटेज को देखा गया तो इस बात पुष्टि हो गई कि ये वही पूजा थी जिसकी हत्या हुई थी। अब पूजा की सारी डिटेल होटल से ली गई, कब एंट्री की, कब कब आई और गई। तब होटल की रिसेप्शनिस्ट ने बताया कि रात तीन बजकर पचास मिनट पर वो होटल से अपना चेकआउट किया था। उस समय एक कैब ड्राइवर लेने आया था। ये वही ड्राइवर था जो दिन में भी पूजा को अपनी कैब से ही कहीं ले गया था। लेकिन चौंकाने वाली बात थी कि जिस रात में पूजा ने होटल से चेकआउट किया था, उस समय ऑनलाइन कैब की बुकिंग नहीं थी। इसलिए police को यह समझ आ गया कि कैब ड्राइवर ने ही इसकी साजिश रची होगी और बिना बुकिंग के डायरेक्ट पैसे लेकर उन्हें छोड़ने के लिए हामी भर दी होगी। अब police को होटल के भीतर और बाहर वाले सीसीटीवी फुटेज से उस ड्राइवर का चेहरा भी मिल गया और गाड़ी का नंबर भी। फिर क्या था, police ने जांच के तेरहवें दिन महज पांच घंटे के भीतर ही कैब ड्राइवर के घर तक पहुंच गई। कैब ड्राइवर नागेश निकला।
कातिल घर पर ही कैब ड्राइवर मिल गया। उसका नाम नागेश एच एम था। उम्र करीब 22 साल। वो हेगनाहल्ली क्रॉस का रहने वाला था। उस कैब ड्राइवर नागेश से पूछताछ हुई तो उसने लूटपाट के लिए पूजा का murder करने की बात स्वीकार कर लिया। उसने बताया कि बेंगलुरु आने के बाद वही पूजा को कैब से होटल तक लेकर आया था। इसके बाद उसने पूजा से जान पहचान कर ली थी। इसके पीछे वजह थी कि पूजा के पास एक ट्रॉली बैग और वैनिटी बैग था। लड़की के पहनावे और बातचीत से लग गया था कि वो अमीर घर से है। दूसरी बड़ी बात थी कि वो अकेली ही बेंगलुरु आई थी, चूँकि नागेश के भाई ने दो कारें खरीदी थीं। दूसरी कार की ईएमआई भरने में उसे दिक्कत आ रही थी। असल में उसके दो ईएमआई बाउंस हो गई थी, इसलिए काफी पैसों की जरूरत थी। लिहाजा उसने पहले ही पूजा से बातचीत करने के दौरान ही सोच लिया था कि अब वो उससे लूटपाट कर लेगा और ऑनलाइन बुकिंग नहीं कराऊँगा तो police उसे कभी ट्रेस भी नहीं कर पाएगी। इसलिए जब देर रात में होटल से निकलना था तो उसने बुकिंग करने के लिए मना कर दिया था और सीधे बारह सौ रुपये में उन्हें उनके बताए स्थान पर छोड़ने के लिए तैयार हो गया था। यही वजह थी कि घटना वाली रात पूजा ने कैब की बुकिंग नहीं की थी। कैब में सोने लगी थी पूजा, तभी रेप का प्रयास भी किया और फिर murder कैब ड्राइवर ने police को बताया कि रात में जब वो कैब से लेकर पूजा को जा रहा था उसे नींद आ रही थी। चूँकि रात के चार बज रहे थे तो पूजा कैब वाले पर भरोसा करते हुए कार में ही सोने लगी थी। उसी दौरान एयरपोर्ट वाले सुनसान रास्ते पर जाते समय नागेश ने कैब रोक दिया और फिर लूटपाट करने लगा था। पूजा ने विरोध किया तो लोहे की रॉड से पहले मारा, फिर चाकू से हमला किया। इस दौरान नागेश ने पूजा से रेप का भी प्रयास किया था, लेकिन पूजा आखिरी दम तक उसका विरोध करती रही। इस तरह नागेश भी काफी चोटिल हुआ, लेकिन उसने चाकू से तीन से चार बार हमला किया था। फिर रास्ते में मिली ईंट से पूजा के सिर पर हमला किया, जिससे पूजा की मौत हो गई थी। इसके बाद कैब ड्राइवर नागेश ने पूजा के दोनों बैग, मोबाइल फोन और सभी एटीएम कार्ड और सामान लूट लिए। इसे लेकर वो अपने घर आ गया था। पूजा से लूटे हुए बैग और पर्स वो अपनी बहन को गिफ्ट करने की तैयारी में था। उसने पूजा के डिजिटल वॉलेट से चौदह हजार रुपये भी ट्रांसफर कर लिए थे। इस murder को उसने सुबह के पांच बजे से कुछ देर पहले ही अंजाम देकर फरार हो गया था। तेईस अगस्त 2019 को नागेश की गिरफ्तारी हुई थी। उसे इस सनसनीखेज हत्या के बाद चिक्काबलपुरा जेल में भेजा गया था। उसे कभी जमानत भी नहीं मिली। police अधिकारी बताते हैं कि 15 मार्च 2021 को इस केस में चार्जशीट दाखिल हुई थी, लेकिन सितंबर 2021 में ही जेल में फूड पॉइजनिंग के कारण नागेश की मौत हो गई।
नागेश की मौत ठीक उस समय हुई जब उसके खिलाफ कोर्ट में सजा के ट्रायल शुरू होने वाला था, लेकिन उसकी मौत हो जाने से police ने इस केस को हमेशा के लिए बंद कर दिया। इस तरह 31 जुलाई 2019 की सुबह पूजा की हत्या हुई और उसका कातिल कैब ड्राइवर नागेश करीब दो साल तक जेल में रहा, लेकिन शायद होने को कुछ और मंजूर था। गिरफ्तारी के दो साल बाद सितंबर 2021 में उसकी जेल में ही मौत हो गई। इस तरह बेंगलुरु police की मेहनत से एक ब्लाइंड murder को आखिरकार सॉल्व कर दिया गया। दोस्तों, ये क्राइम स्टोरी आपको कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में बताएं और ऐसे क्राइम स्टोरी के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। जय हिंद।